चलिए आइए, ध्यान दीजिएगा इधर। सवाल बताइएगा कितना तक हो गया था आप लोग का? एक सौ, ठीक है, एक सौ पाँच तक हुआ था नहीं? तो पहले आइए, अच्छा कल वाला एक नियम सिखाए थे, बहुत महत्वपूर्ण था, कुछ याद कीजिए तो जरा, काटने वाला याद कीजिए, सीखे थे ना? तो चलिए आज इस पर चलते हैं, ध्यान दीजिएगा। एक आध को होमवर्क भी दिए थे बनाने के लिए, कुछ नहीं दिए थे? हाँ और अभी चलिए 106 नंबर कोई लोग बनाए हैं? कितना? साठ आया है। आज हम इतना देर से जानते हैं इस सवाल में क्या देख रहे थे कि हमको भागा देना है इकसठ से। अब सोच रहे हैं कि भाई इकसठ से भागा देना बड़ा मेहनत हो सकता है। अब कल भी हम यही देख के इसको छोड़ के गए थे चलो कल बनाएँगे। अब फिर आज देख रहे हैं कि इकसठ से भागा देना है, कट भी नहीं रहा है इकसठ किसी। देखिए अब भागा देना था किससे? सौ से। तो बहुत आसान है ना, क्या काट के छोटा कर सकते हैं? कल तो नियम सीखे ही थे आप लोग क्या? तो आइए काट के छोटा कर ले हम लोग। चलिए इस सौ से भागा देना, पाँच से काट लेते हैं क्या? पाँच से इसको काट दीजिए बीस बार में, अब पाँच से इसको काट दीजिए कितनी बार में? उन्नीस बार में। कोई दिक्कत है? आए? और काटने का इच्छा है? और भी काट लीजिएगा। एक बार चार से काट लीजिए पांच बार में, और एक बार चार से काट लीजिए कितना बार में इसको? इसको चार से काट लीजिए कितना बार में? चार तिया बारह, चार चौके सोलह, चौंतीस बार में ना, चार तिया बारह चार, ठीक है। आप पाँच से भागा देंगे शेष आसानी से निकल जाएगा। तो चलिए पाँच सत्ते रिमाइंडर कितना? पाँच तिया पंद्रह, शेष कितना? जानते हैं ना पाँच से विभाज्यता का नियम, अंतिम दो अंक में चौदह पचे सत्तर कितना? तीन, अंतिम पंद्रह पचे पचहत्तर कितना? और पाँच तिया पंद्रह कितना? चार, आई पंचानवे, उन्नीस पचे पंचानवे कितना? और पाँच छक्का तीस कितना? अब बटे में आ गया कितना? पाँच। कोई दिक्कत? चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस दूनी अड़तालीस, चलिए अड़तालीस गुने भी कर लेते हैं, चार चौके, अब बटे कितना, कोई दिक्कत? अब बताइए इसको छोटा कीजिए, तीन और गुने कितना, एक, अब बटे कितना, यानी फाइनली अभी तक आ रहा तीन बटे। अच्छा बताइए एक बार किससे काटे थे? पाँच से, तो एक बार ऊपर पाँच से गुना, नीचे कितना से गुना? एक बार और किससे काटे थे? चार से, तो ऊपर भी चार से, नीचे भी कितना से? क्या इस नियम पर कल विशेष चर्चा हमने छह सात एग्जाम्पल के साथ किया था आपके साथ, है ना? तो ये आ गया, जल्दी बताइए, पाँच चौके बीस दिया, अब पचे पच्चीस चौके, रिमाइंडर निकाले, सौ से भागा लगेगा नहीं, तो ये अपने आप में शेष कहलाएगा और शेष हो जाएगा कितना? साठ। क्या आसान सवाल नहीं था, लेकिन ये अच्छे सवाल थे। क्या थे? यदि काटिएगा नहीं तो लंबा कैलकुलेशन बन जाएगा ना आपका। तो करेक्ट आंसर होगा कितना? ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर कितना है? ए। कोई दिक्कत? चलें आगे हम लोग, चलें आगे। अब आइए ध्यान दीजिएगा, क्या कोई दिक्कत किसी को? ठीक है चलूं, आइए नेक्स्ट देखिए, कहता है इसको सौ से भागकर अंतिम दो अंक प्राप्त करो। अंतिम कई अंक? दो अंक। अच्छा मेरी बात को ध्यान से देखिए, चलिए हम भागा देते हैं पैंतीस सौ बारह में अपने मन से, और सौ से भाग दे करके अंतिम दो अंक कितना आएगा वो देखते हैं। चलिए सौ से भाग दीजिए तो कितना बार में? तीन बार में लगेगा, तो आप कहेगा कितना सौ? तीन सौ, बचेगा पाँच, एक और कितना? दो, तो सौ से लगेगा कई बार में? पांच बार में, तो अंतिम दो अंक कितना आ गया? बारह, यानी जो शेष बच रहा वही तो अंतिम दो अंक होगा इसका, वही ना होगा। तो आइए यहाँ से अंतिम दो अंक निकाल लेते हैं, ध्यान दीजिएगा मेरी बात को। सौ से भागा दीजिए, इसमें भागा दीजिए, अच्छा तिरसठ सौ ना है, मोटा मोटी तिरसठ सौ संतानवे, इसको मान लीजिए कि चौंसठ सौ है, कई सौ है? तो सौ से लगा देंगे चौंसठ बार में तो चौंसठ सौ आएगा, लेकिन शेष बचेगा तो माइनस कितना? तीन, कोई दिक्कत है? बचेगा माइनस तीन। ऐसे इसको मान लीजिए चौरानवे सौ, कई सौ मान लीजिए, अरे दुइये गो कम ने है, तो लगा दीजिएगा चौरानवे बार में तो चौरानवे सौ हो जाएगा, तो यहाँ शेष बचेगा माइनस कितना? दो, यहाँ लगाइएगा तो शेष कितना? सात, अरे सात हजार तक लगेगा ना, और यहाँ शेष बचेगा इकतीस सौ तक लगेगा, कितना बचेगा? अब बटे में कितना? सौ, क्या माइनस माइनस जाएगा? तीन दूनी छः, छः छः सते बयालीस, अब बयालीस गुने कितना? ग्यारह, चार छो दो, चार सौ कितना? अब बटे कितना? सौ, भागा दीजिएगा तो शेष कितना आएगा? सिक्स टू, कितना? तो अंतिम दो अंक भी क्या होगा? अब गुना याद है ना, बयालीस गुने कितना किए हैं? ग्यारह, तो याद है? ये दोनों अंक बाग के डिस्टेंस में लिख करके दोनों के जोड़ देते थे, तो सब तो बेसिक क्लास में सब सिखाए हैं, सब यूट्यूब पर पढ़ा हुआ भी होगा क्या, तो इसका आंसर आ जाएगा कितना? अंतिम दो अंक इसका आएगा बासठ। कोई दिक्कत है किसी को? अच्छा भागा देने में समझ रहे हैं, सौ से भागा दीजिएगा तो शेष बचेगा था, अरे सात हजार तक तो मल्टीपल आ ही नहीं जाएगा सौ के गुणज में, तो इसका आंसर आएगा कितना? सिक्सटी टू। चलिए चलिए अब यहाँ से कुछ नियम सीखना होगा, तब अगला सवाल बनाने में हम लोग सक्षम हो पाएँगे, ठीक है ना। एक है फर्मेट्स थ्योरम, कौन सा? या फॉर्मेट से पहले सीखिए यूलर्स थ्योरम। कौन सा थ्योरम? यूलर्स थ्योरम, ठीक है ना। कौन सा थ्योरम? यूलर्स थ्योरम। अब नाम है यूलर्स, यानी यूलर्स नामक व्यक्ति खोजा होगा। ज्योमेट्री में होता है यूलर्स लाइन, जो सीधी सीधी गुजरती है, ठीक है। तो यूलर्स नंबर क्या है या यूलर्स थ्योरम क्या कहता है देखिएगा। तो यूलर्स नंबर का एगो फार्मूला है, यूलर्स नंबर बराबर होता है n into one minus one by A into one minus one by B into one minus one by कितना सी एंड सो ऑन। आगे भी जा सकता है, जहां ए बी सी, जहां ए बी सी अभाज्य संख्या है, जहां ए बी सी कौन सी संख्या है? अभाज्य संख्या है। अब कैसे निकालेंगे इस फार्मूला का? ये फार्मूला दिया किसके द्वारा गया है? तो ये फार्मूला दिया गया है यूलर्स साहब के द्वारा। किसके द्वारा? ये फार्मूला दिया किसके द्वारा गया है? तो ये फार्मूला दिया गया है यूलर्स के द्वारा। किसके द्वारा दिया गया है? ये फार्मूला किसके द्वारा दिया गया है? यूलर्स के द्वारा दिया गया। किसके द्वारा दिया गया है? यूलर्स के द्वारा। अब इसको यूज कैसे करेंगे, इस चीज को आपको सीखना है, तो ध्यान से सीखिएगा मेरी बात को, ठीक है। इसी चीज को आपको सीखना है। आइए ध्यान देंगे, अब यहाँ ध्यान दीजिएगा। ये कहता है कि जैसे मान लिया जाए, अब एक बात उठता है यूलर्स नंबर पर। कौन सा नंबर पर? यूलर्स नंबर। कैसे निकालते हैं यूलर्स नंबर, सीखिए। यूलर्स नंबर निकालने का तरीका, यूलर्स नंबर निकालने का क्या चीज तरीका, कि सबसे पहले यूलर्स नंबर हम लोग कैसे निकालते हैं देखिएगा। जैसे हमने कहा कि बताओ यूलर्स नंबर 10 का यूलर्स नंबर कितना होगा, तो सबसे पहले क्या कीजिएगा कि 10 का अभाज्य गुणनखंड तोड़िएगा। कौन गुणनखंड? इसी विधि को कहते हैं अभाज्य गुणनखंड। तो 2 से लगेगा कई बार में, 5 से लगेगा कई बार में, एक बार में। तो कई गो अभाज्य संख्या आ गया इसका, दो गो, कई गो आ गया, तो इसका अभाज्य गुणनखंड कितना आ गया, तो ए का मान होगा 2, अब बी का मान होगा कितना, 5, बी का मान कितना। अब यूलर्स नंबर निकालेंगे, ध्यान से देखिएगा। यूलर्स नंबर बराबर जानते हैं ना, n into one minus one by into one minus one by, तीन गो निकलेगा तो सी डी, ऐसी आगे चलेंगे। तो अब देखिए पुट कीजिए, यूलर्स नंबर कितना का निकालना है, 10 का ना, तो यहाँ लिख दिए 10 बराबर एन का मान कितना है 10 into one minus one by A, A का मान कितना 2, one minus one by B, B का मान कितना 5। चलिए हो गया। अब आइए तो 10 गुने 2, एक में से आधा जाएगा तो बचेगा कितना या एक में से जब भी घटाना रहे तो नीचे से ऊपर भी घटा सकते हैं। पाँच में से एक जाएगा चार बटे पाँच दूनी दस से दस कैंसिल, यानी यूलर्स नंबर कितना आएगा? चार। यानी दस का यूलर्स नंबर कितना आएगा? दस का यूलर्स नंबर आएगा चार। कितना आएगा? चार। ध्यान से देखिएगा अभी दो तीन को, ठीक है ना? जैसे हमको बारह का यूलर्स नंबर निकालना है, किसका निकालना है? बारह का यूलर्स नंबर। तो सबसे पहले क्या कीजिएगा, इस बारह का अभाज्य गुणनखंड तोड़िएगा। अब बारह का अभाज्य गुणनखंड तोड़ेंगे तो दो से लगेगा छह बार में, दो से लगेगा तीन बार में, फिर तीन से लगेगा कई बार में। इसी विधि को अभाज्य गुणनखंड कहते हैं। तो ए का मान आया एगो कौन अभाज्य संख्या? दो। तो दो बार दो नहीं लिखिएगा, एक एगो नहीं है अभाज्य संख्या दो, एगो बी, एगो अभाज्य संख्या कितना है? तीन। तो यूलर्स नंबर कैसे निकालते हैं? तो यूलर्स नंबर निकालते हैं n into one minus one by A into one minus one by कितना? तीन गो रहेगा तो सी तक जाइएगा। तो यूलर्स नंबर किसका निकालना? बारह का। तेजा लिख दिए एन का मान बारह into one minus one by A, A का मान कितना? दो, into one minus one by B, B का मान कितना? तीन। तो यहाँ हो गया कितना? बारह गुने एक में से आधा जाएगा आधा बचेगा, तीन में से एक जाएगा दो बटा तीन दूनी छः, तीन दूनी दो बार में, तो इसका भी यूलर्स नंबर आएगा कितना? चार। यानी बारह का यूलर्स नंबर कितना आ गया सर? बारह का यूलर्स नंबर आ गया चार। कोई दिक्कत है? आए दो एग्जाम्पल और सिखा रहा हूँ, ध्यान से, अगर दिक्कत हो तो आप तुरंत बोलिएगा कि सर एक बार और देखिए, समझ गए बात को? चलिए एक यूलर्स नंबर और देखिएगा ध्यान से। हमने यूलर्स नंबर कहा कि बताओ तीस का यूलर्स नंबर बताओ, किसका? तो सबसे पहले इस तीस का अभाज्य गुणनखंड तोड़ेंगे, दो से कई बार में? पंद्रह बार में, तीन से कई बार में? पांच बार में, पांच से कई बार में? एक बार। तो एगो यूलर्स नंबर आया, एगो आया दो, एगो बी का मान आया कितना? तीन, एगो सी का मान आया कितना? पांच। तो यूलर्स नंबर का फॉर्मूला जानते हैं ना, यूलर्स नंबर बराबर one minus one by N into क्या चीज, N into one minus one by into one minus one by into one minus one by C. तीन गो तो तीन बार चार गो रहेगा तो अनंत तक ये जा सकता है। तो एन का मान कितना है जल्दी बोलिए, एन का मान कितना है? तीन है, एन का मान तीन है, तीस ना है, तो तीस इंटू, आप डायरेक्ट मुझबानी लिखे, ए का मान दो रखिएगा तो दो में से एक में से आधा जाएगा कितना? आधा। अब यदि तीन रखिएगा तो तीन में से एक जाएगा दो बटे तीन। याद रखिएगा जब भी जैसे एक से किसी को घटाना हो ना, जैसे चार बटा पांच घटाना तो डायरेक्ट नीचे से ऊपर घटा लीजिएगा, पांच में से चार जाएगा कितना? एक बटे, जैसे वन माइनस घटाना तीन बटे पांच तो डायरेक्ट घटा लीजिए नीचे से ऊपर, पांच में से तीन गया कितना? दो बटे पांच। अब सी का मान है पांच तो पांच में से एक जाएगा चार बटे पांच, पांच या पंद्रह दूनी तीस कैंसिल, चार दूनी आठ, यानी तीस का यूलर्स नंबर कितना आएगा? आठ। आप लोग निकाल पाइएगा कि नहीं निकाल पाइएगा? समझे कैसे निकाले हैं? अरे समझे हैं? हाँ, अब मेरी बात को ध्यान से आगे सुनिएगा क्या कह रहा है अगला पॉइंट।
कहता किसी अभाज्य संख्या का यूलर्स नंबर, ध्यान दीजिएगा, किसी अभाज्य संख्या का यूलर्स नंबर, यूलर्स नंबर संख्या से एक कम होता है, संख्या से एक कम होता है। यानी अभाज्य संख्या का यूलर्स नंबर जानते हैं कितना होता है? संख्या से एक। देखिए यदि हम पूछेंगे कि बताओ पांच का यूलर्स नंबर कितना होगा तो डायरेक्ट बोलिएगा चार। हम पूछेंगे बताओ सात का यूलर्स नंबर कितना होगा, एक कम करके बोलेंगे छह। हम पूछेंगे ग्यारह का यूलर्स नंबर कितना होगा, दस। यदि हम पूछेंगे बताओ सत्रह का यूलर्स नंबर कितना होगा तो बोलिएगा कितना होगा, सोलह। यानी अभाज्य संख्या का यूलर्स नंबर संख्या से एक कितना होता है, कम। एक कितना होता है, कम। क्यों कम होता है देखिएगा तो मान लीजिए हम पूछते हैं आपसे कि बताओ पांच का यूलर्स नंबर कितना होगा, कितना का, कि पांच का यूलर्स नंबर। तो सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड तोड़ेंगे तो पांचे से लगेगा तो ए का मान केवल कितना आया, तो फार्मूला लगाएंगे n into one minus one by a, यही न होगा। तो एन का मान पांच इंटू यहाँ पांच रखिएगा तो पांच, पांच में से गया चार बटे पांच तो कट जाएगा तो कितना आएगा, चार ना आएगा। तो ये हमेशा याद भी रख लीजिएगा कि यूलर्स नंबर हमेशा कितना आता है, यूलर्स नंबर संख्या से हमेशा एक कितना आता है, कम। किसका, किसका, आभास संख्या का, किसका। तो कभी कभी डायरेक्टो सवाल दे देगा कि बताओ 24 के यूलर्स नंबर कितना होगा, समझ रहे हैं बात को, तो ऐसे निकाल लीजिएगा, कोई दिक्कत हाँ। अब मेरी बात देखिएगा, शेषफल निकालने में, शेषफल निकालने में, शेषफल निकालने में यूलर्स नंबर का यूज कैसे करें, शेषफल निकालने में यूलर्स नंबर का यूज कैसे करें, ध्यान दीजिएगा। शेषफल निकालने में यूलर्स नंबर का यूज कैसे करें, शेषफल निकालने में यूलर्स नंबर का यूज कैसे करें, क्या निकालने में, शेषफल निकालने में यूलर्स नंबर का यूज कैसे करें, ध्यान दीजिएगा। मान लीजिए कोई संख्या है एक्स बटा बाई, पर पावर क्या चीज है, एम, और क्वेश्चन पूछ रहा है कि बताओ इसका शेष क्या होगा, शेष कैसे होगा। तो स्टेप वन कैसे निकालेंगे, तरीका देखिएगा ध्यान से। स्टेप वन, बाई का यूलर्स नंबर निकालें, E U L E R S, by का यूलर्स नंबर निकालें, बाई का क्या निकालें, Euler's number. Step two, step two, Euler's number से, यूलर्स नंबर से पावर को भाग दें, पावर को क्या दें, भाग दें। यूलर्स नंबर से पावर को, और जो शेष बचे, और जो और जो शेष बचे उसे पावर बना दें। उसे क्या बना दें? उसे पावर बना दें। उसे क्या बना दें? याद रखिए, ये वो नियम आपको सिखा रहे हैं ना, कई एक टीचर देखे हैं कि you reminder गलत निकाल दिया है, समझ ना क्या? एक दो क्वेश्चन बाकी तो सब बनता बनता है, लेकिन चूंकि एक ही नियम पर बनाएंगे ना तो सब आंसर आएगा, लेकिन एक दो क्वेश्चन के गड़बड़ा जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ से बढ़िया से सीखिएगा इसको कि कहता यूलर्स नंबर से पावर को भाग दें और जो शेष बचे उसे क्या बना दें। लेकिन यदि शेष जीरो बचे, यदि शेष क्या बचे, यदि शेष जीरो बचे तो पावर स्वयं, पावर स्वयं, पावर स्वयं यूलर्स नंबर बन जाएगा। पावर स्वयं कौन बन जाएगा? यूलर्स नंबर बन जाएगा। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल पहले देखिए, जैसे मान लिया जाए तीन पर पावर आठ, अब बटे सपोज या आठ ने दे देता हूं दस, अब बटे कितना है पांच, ठीक है ना। इसका शेष निकालना मान लिया जाए, क्या निकालना है? तो पांच का यूलर्स नंबर निकालेंगे, कितना? चार। अरे पांच अभाज्य संख्या ना है, तो यूलर्स नंबर तो इससे डायरेक्ट एक कम होगा, तो पांच का यूलर्स नंबर कितना? चार। अब पावर को भागा देंगे चार से, चार दूनी शेष कितना बचेगा? तब क्वेश्चन हो गया तीन का स्क्वायर अब बटे कितना? पांच। अब जल्दी से मेरी बात को बताइएगा, तीन का स्क्वायर कितना? नौ। तीन का स्क्वायर कितना? तीन का स्क्वायर नौ, नौ बटे भागा दीजिएगा तो शेष कितना बचेगा? चार। शेष कितना बचेगा? लेकिन आप इसके पीछे सीखे थे कि यदि अंश और हर का अंतर एक हो जाए तो मुंहजबानी बना देते थे, पावर देख करके नहीं बनाते थे हम लोग। लेकिन यहाँ अंश और हर का अंतर एक नहीं रहेगा तब बनाने वाले ही सवाल थे। अब एक नियम और, यूलर समझ में आया है आपको? हाँ, अब एक नियम और, दोनों नियम एक साथ सीख करके अगला कंसेप्ट के सवाल को बनाएंगे। फर्मेट्स थ्योरम, फर्मेट्स थ्योरम, कौन सा थ्योरम? अगला है फर्मेट्स थ्योरम। अच्छा, फर्मेट्स नाम के व्यक्ति ने खोजा तो अपने नाम पर रख दिया, जैसे न्यूटन ने खोजा तो न्यूटन स्लो हो गया, आर्किमिडीज ने खोजा तो आर्किमिडीज ने। अच्छा, आर्किमिडीज का वो सिद्धांत बताइएगा आप लोग। हम्म, अच्छा, आर्किमिडीज की कहानी जानते हैं आप लोग? पढ़े आर्किमिडीज के बारे में टीचर से, क्या पढ़े बताइए?
जहाज पानी में अंदर जो जहाज चलता है।
आर्किमिडीज, आर्किमिडीज एगो राजा के दरबार में रहते थे। किसके दरबार में? एगो राजा के दरबार में रहते थे। कौन? आर्किमिडीज। और राजा का मुकुट होता है क्या चीज का? सोने का। क्या चीज का? तो राजा ने अपने सभा में कहा कि भाई, चूंकि शुद्ध सोने का तो बनता नहीं है मुकुट, बनता है शुद्ध सोने का? नहीं, तो उसमें कुछ तो मिश्रण मिला हुआ होगा। तो दरबार में उन्होंने कहा कि जो इसकी कितना इसमें ओरिजिनल शुद्ध सोना है बता देगा, उसको इनाम देंगे। क्या देंगे? इनाम देंगे। और आर्किमिडीज के दिमाग में खनका की हम ही खोज लेंगे। आर्किमिडीज गए घर, क्या गए? सोचते सोचते पानी में मारे जंप। क्या मारे? जब पानी में वो जंप मारे ना तो उनको लगा कि हमारा वजन जरी हल्का लग रहा है। क्या लग रहा? फिर सोचे कि भाई ऐसे कैसे हो रहा है। फिर नदी में कूदे तो देखें कि हम जरा सा हल्का लग रहे हैं, समझ रहे हैं। अब उससे वो पता करना शुरू किया कि कितना वजन में कमी हुआ। तो ऐसे करते करते एक दिन सब कपड़ा खोल के वो स्नान कर रहे थे और उनको अब दिमाग में क्लिक कर गया कि हम खोज लिए, अब हम बता देंगे वो नियम, समझ नहीं गए। अब वैसे ही नंगे भाग गए कहाँ? दरबार में। क्या कहते हुए? यूरिका यूरिका। यूरिका का मतलब होता है खोज लिया, खोज लिया। नियम क्या किया? खोज लिया। सब समझने लगा कि हो गया पागल। क्या हो गया? बाकी दरबार में गया तो राजा जल्दी जल्दी कहा कि इसको पहले पोशाक पहनाओ। बाद में वो सब चीज बताया तो आप जानते हो कि आज के डेट में वो साइंटिस्ट है। क्या है? समझ नहीं कौन? आर्किमिडीज। कहानी सुने थे? खाली नियम में पढ़ लिए थे खाली। चलिए, अरे भाई आप सब के बोले थे, ये सब के बोले हैं। फर्मेस थ्योरम देखिएगा क्या है। फर्मेस थ्योरम क्या कहता है, ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। कहता है ए बटा पी पर पावर है पी माइनस वन, यदि इस कंडीशन में कुछ क्वेश्चन रह गया तो उसका रिमाइंडर हमेशा होगा कितना? वन। कितना होगा? वन। कितना होगा? वन। ए पर पावर पी माइनस वन, अब बटे में कितना? पी, उसका रिमाइंडर कितना? वन। अरे, कल मेंस का रिजल्ट आया दरोगा का, आया है ना? क्या हुआ? और दरोगा मेंस के रिजल्ट में क्लास के ही विद्यार्थी का भी एक रिजल्ट हो रखा है, दस बजे का बैच में, दस बजे नौ बजे से उसका क्लास शुरू होता है, तो डेली आती भी है, समझ ना गए। और आपको पता है कि कट ऑफ भी क्या गया है, बहुत अच्छी खासी। तो इस बार दो विद्यार्थी का हुआ है, एक तो मेंस हो गया अब, और अभी भी मैंने मैंने पुराना विद्यार्थी का नहीं बता रहा हूँ कि पुराना, प्लस एक और विद्यार्थी का उसका पैंसठ पद या बासठ पद के लिए निकला था मद्य निषेध। कौन सा निकला था? तो एक विद्यार्थी का मद्य निषेध में भी हो रखा, उसका मेंस अभी नहीं हुआ। एक विद्यार्थी का मेंस क्लियर हो गया। अब आगे की कार्रवाई आज जब बात करेंगे बैच में तब क्या होना है फिर बताएंगे। पढ़िए मन से, पढ़िए क्या चीज मन से। दूसरा, स्लोअर का कोई जगह नहीं है कंपटीशन में, याद रखिएगा। क्या चाहिए? फास्ट लर्नर। क्या चाहिए? फास्ट। स्लोअर रहिएगा दबा जाएगा कहीं पर ही, समझ रहे हैं बात को? चलें आगे हम लोग, आइए। A to the power P minus one बटा क्या चीज? पी। इसका रिमाइंडर क्या होगा? अब शर्त क्या क्या देखिएगा, ए और पी को प्राइम नंबर होने चाहिए। ए और पी क्या होना चाहिए?
ए और पी को प्राइम नंबर होने चाहिए, को प्राइम नंबर होने चाहिए। ए और पी कौन से नंबर होने चाहिए? अब को प्राइम नंबर यानी हिंदी में बोलते हैं सह अभाज्य संख्या। कौन सी संख्या? सह अभाज्य संख्या। जल्दी बोलिए, को प्राइम नंबर का मतलब कौन सी संख्या? सह अभाज्य संख्या। कौन सी संख्या? सह अभाज्य संख्या। कोई दिक्कत? अच्छा, पहले बता रखे हैं, पहले क्लास में सह अभाज्य संख्या कौन सी है, फिर भी एक बार और बता देते हैं। चलिए, सह अभाज्य संख्या, सह अभाज्य संख्या इंग्लिश में बोलते हैं को प्राइम नंबर। वैसी दो संख्या, वैसी दो संख्या, वैसी दो संख्या जिससे कुछ भी कॉमन न हो, जिससे, जिससे कुछ भी, जिससे कुछ भी कॉमन न हो, उसे कौन सी संख्या कहते हैं? सहअभाज्य संख्या। जैसे हमने बोला दो और पांच, क्या कुछ कॉमन होगा? तो सहअभाज्य संख्या होगा। हमने बोला चार और सात, क्या ये सहअभाज्य संख्या होगा? कुछ कॉमन होगा? लेकिन यदि हम बोलते हैं चार और बारह, ये सहअभाज्य संख्या होगा? नहीं, क्योंकि चाहे तो हम चार कॉमन नहीं ले सकते हैं। तो सहअभाज्य संख्या वैसी दो संख्या जिससे कुछ भी कॉमन न लिया, और ऐसी दो संख्या जिसे कुछ भी कॉमन नहीं होगा उसका एचसीएफ हमेशा कितना होता है? उसका एचसीएफ हमेशा क्या होता है? अब ध्यान दीजिएगा, फर्मेट्स लॉ क्या कहता है कि यदि ई ए और पी, ए और कौन? पी, यदि दोनों सह अभाज्य संख्या है, अब पावरवा कितना होना चाहिए? पी से एक क्या चीज कम, पी से एक क्या चीज कम, पी से एक क्या चीज कम, तो इसका रिमाइंडर क्या होगा? केवल पी क्या चीज है? केवल पी बोले तो पी होना चाहिए एक अभाज्य संख्या। पी क्या है? पी एक क्या चीज है? अभाज्य संख्या है। तो पी एक अभाज्य संख्या है, लेकिन ए और पी दोनों होना चाहिए कौन सी संख्या? सह अभाज्य संख्या, यानी को प्राइम नंबर। याद रहेगा ये वाला? जैसे वो एग्जाम्पल चलिए देते हैं। यहां पर लिखा हुआ, मान लीजिए लिखा हुआ सात, क्या लिखा हुआ? यहां लिखा हुआ क्या चीज? ग्यारह। अब पावरबा यहां दे दिए हैं दस, कितना दे दिए हैं? दस। अब इसका शेष हमको निकालना, तो शेष कैसे निकालेंगे देखिएगा ध्यान से। क्या ए और पी को प्राइम नंबर है सात और ग्यारह? जल्दी बोलिए, क्या सात और ग्यारह से कुछ भी आप कॉमन ले सकते हैं? क्या ग्यारह अभाज्य संख्या है? पावर बाई से कम है, तो इसका रिमाइंडर बिना कुछ सोचले मारेंगे कितना? ऐसा कौन बताया? फर्म है किसने? अरे बताए हम हैं, ये तो सिद्ध किए हैं, अभी समझाए हमने इसको है, है? क्या? तो इसका रिमाइंडर कितना आएगा? इसका रिमाइंडर एक आएगा। रिमाइंडर कितना आएगा इसका? अच्छा, इसी चीज को यदि हम लिख देते हैं आपके सामने क्या, तो सा, सात पर पावर इक्कीस, अब बटा में कितना? ग्यारह। अब इसका रिमाइंडर बताओ कितना होगा। तो आप कहिएगा कि भाई ये दोनों तो सहअभाज्य संख्या है, ये अभाज्य संख्या पवरवा एक क्या होना चाहिए था? कम। क्या होना चाहिए था? एक कम। तो एक कम कर दे इसको, इसको लिख दे सात पर पावर जोड़ सात पर पावर जोड़ सात पर पावर, अब बटे में कितना? देखिए तो क्या गुना में बेस समान जोड़ेंगे तो इक्कीस हो जाएगा। अब बताइए इसके लिए रिमाइंडर एक, अरे होगा ना, सात पर पावर दस बटा ग्यारह, इसके लिए रिमाइंडर कितना? एक, इसके लिए कितना? केवल सात, अब बटे कितना? तो ये हो गया सात बटे, तो शेष कितना आ जाएगा? भागा नहीं लगेगा, सात न होगा। तो ये दो नियम याद रहेगा, यूलर्स और कौन सा। अच्छा देखिएगा, पावर को आप चाहें तो छोटा कर सकते हैं, पावर को क्या कर सकते हैं? छोटा। किस नंबर से? फॉर्मेट्स नंबर से। एक होता फॉर्मेट्स नंबर, कौन सा number? Fermat's number. Fermat's number होता है पी माइनस वन। कितना होता है? P minus one. Fermat's number होता है P minus one, P minus one. यानी यदि ग्यारह है, यही ना अभाज्य संख्या है, तो पी यही ना, यही नहीं लिखा है पी, तो फॉर्मेट्स नंबर होता है पी माइनस वन, इन्हें एक कम कर दीजिए इसको, तो ग्यारह में से गया कितना? दस। अब दस से डायरेक्ट भागा दे दीजिए पावर को, तो दस दूनी बीस, शेष कितना बचता? एक ही बचता है, तो डायरेक्ट भी लिख सकते थे हम लोग। तो फॉर्मेट्स नंबर कितना होता है? वन। पावर को छोटा कर सकते हैं, पावर को क्या कर सकते हैं? छोटा। पावर को छोटा, जैसे यूलर्स नंबर में करते हैं ना, यूलर्स में खासियत क्या है, है पता आपको कि एकरा में अभाज्य संख्या चाहिए खाली, लेकिन यूलर्स नंबर में जरूरी नहीं है कि जहां अभाज्य संख्या हो, या कोई संख्या रहेगा तभी वो नियम चलेगा। समझ रहे हैं बात को? पावर को छोटा करते हैं, पावर को छोटा करते हैं फॉर्मेट्स नंबर से भाग दे करके। किससे? फॉर्मेट्स नंबर से भाग दे करके। पावर को छोटा करते हैं फॉर्मेट्स नंबर से भाग देकर। जैसे एग्जांपल अभी आप जो सीखे कि भाई सात पर पावर इक्कीस बटा कितना, इक्कीस बटा ग्यारह, यही नहीं दिए थे क्वेश्चन, इसका शेष बताओ। तो एक तो तरीका है कि सिर्फ पवरवा ई दोनों, पहले ये दोनों के देखिएगा कि सहअभाज्य संख्या है ना, तो सात और ग्यारह सहअभाज्य संख्या है, और ये ग्यारह अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या वैसी संख्या जो किसी और से खुद से एक, खुद से और एक से कटे, तो ये दोनों तो सहअभाज्य संख्या है ना, तो पवरवा ये एक कम रहता तो, तो डायरेक्ट मार देते एक, लेकिन ज्यादा दे रखा, तो पवरवा एक कम कीजिए, तो सात पर पावर कितना? दस, अगुने सात पर पावर दस, अगुने सात पर पावर एक बटा कितना? क्या इसके साथ रिमाइंडर एक होगा? इसके साथ रिमाइंडर एक होगा, इसके साथ रिमाइंडर कितना? सात, अब बटे में कितना?
बटे में ग्यारह, एक गुने एक गुने सात करेंगे सात बटे ग्यारह, रिमाइंडर कितना? एक तो तरीका ये हुआ, दूसरा तरीका कर सकते थे पावर को छोटा, पावर को किस नंबर से? फॉर्मेट्स नंबर से। कौन से नंबर से? तो ग्यारह के फॉर्मेट्स नंबर उससे कम दस, दस दूनी शेष कितना बचेगा? तो सात बटे एक बटे ग्यारह, यानी रिमाइंडर कितना होता है? हाँ सात लिखल है, ठीक है, उसमें क्या कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? जल्दी बोलिए। ठीक है। अच्छा, इसमें यूलर्स और फॉर्मेट दोनों तो एक जैसा है, दोनों तो एक जैसा, कोई अंतर है, इसलिए दोनों नियम एक साथ दिए थे आपको। अब देखिए सवाल पर आने दीजिए जरा, आइए अब देखिएगा मेरी बात को ध्यान से आगे। पहले तो ये तो आसान सवाल है, ई बिना का है, ये तो डायरेक्ट बारह से भागा दे दें इकसठ में, बारह पचे साठ कितना बचेगा? एक पर पावर तीन सौ बटे कितना? तो एक पर पावर कुछ और से मतलब है शेष एक होगा, शेष कितना होगा? एक होगा। ये तो बेसिक नियम वाला था ना, नहीं था? इधर आइए आगे, अभी तो कल ही बोला है, बेकार भी हम बता दिए फॉर्मेट्स आपको। क्या अभी वो बताए उस पर भी सवाल नहीं आया जो दोनों थ्योरी दिए हैं, ये सब अभी बेसिक वे है, समझ नहीं गए। अब बताइए अंश छोटा है कि एक बड़ा है? अंश बड़ा, या इससे इसमें डायरेक्ट भागा दे दीजिए, दे दे भागा, तो कितना शेष बचेगा? एक पर पावर कितना? तेरह चौंतीस, अब बटे कितना? दो सौ पचपन। तो एक पर पावर कुछ होगा और कुछ मतलब है, तो ये एक बटा दो सौ, रिमाइंडर कितना? ये सब हो सकता है। अब पावर केवल एक बड़ा हो तो पावर कुछ और डायरेक्ट मार सकते थे शेष एक, पीछे सिखाए ना ये सब चीज, मैंने आज नहीं कल ही सिखाए होंगे ये, ये तो दो नियम आज सिखाए हैं। क्या हो गया? हाँ सब बताए हुए हैं। और कितना हो गया अभी तो खत्म नहीं हो रहा। यहाँ आइए जल्दी बताइए आप लोग, यहाँ पर ये लिखल एक सौ पच्चीस, पावर एक बड़ा है कि छोटा? बड़ा है तो रिमाइंडर ऑलवेज कितना? पावर कुछ और एक कोई मतलब है। यहाँ आइए, पावर एक छोटा है, पावर एक तो भागा दीजिए जबरदस्ती, तो माइनस कितना पर पावर एक सौ अब बटे एक सौ कितना? अच्छा माइनस पर पावर सम संख्या, रिजल्ट वन, वन बटा एक सौ, रिमाइंडर कितना? कोई दिक्कत है? बोले ना नहीं। आइए ये बताइए अंश छोटा है कि बड़ा? बड़ा है तो रिमाइंडर कितना? सोचना है कुछ हो, जल्दी बताइए, ये बड़ा है कि छोटा? तो भागा देंगे तो एक बार ज़बरदस्ती माइनस पर पावर एक सौ बटा एक सौ। अच्छा माइनस पर पावर विषम संख्या तो रिज़ल्ट किसमें? माइनस वन बटा एक सौ। क्या रिज़ल्ट कभी माइनस में होगा? तो कैसे 125 में से एक घटा देंगे तो रिमाइंडर आ जाएगा कितना? इसे पीछे बता रखे हैं आपको, बता रखे ना? इधर आइए, अब आ गया। एक पर चाहे तो आप कुछ भी लगा सकते हैं, नहीं तो पहले डायरेक्ट भागे दे दिए, कहाली सब लगाएगा। ग्यारह गुने ग्यारह एक सौ, तो माइनस वन पर पावर कितना? एक बार एक ज़्यादा लगा दिए, माइनस वन पर पावर कितना? अब बटे में क्या माइनस पर पावर सम है कि विषम? तो रिज़ल्ट आएगा माइनस वन बटा, जल्दी बताए क्या रिज़ल्ट माइनस में होगा रिमाइंडर? ग्यारह में से एक गया, सोलह गुने सोलह दो सौ, शेष कितना? एक पर पावर कुछ होगा रिमाइंडर। कितना मज़ा आ रहा, नहीं मज़ा आ रहा, ऐसने रहे सब ना, ओहो तो सब पासे हो जाएगा। कितना टाइम हुआ? अभी नौबे छः न हुआ, लेकिन कहा ना सीधा हो रहा है। चलिए ध्यान दीजिएगा, इधर आइए। पाँच सौ एक ज़्यादा है कि कम है? तो रिमाइंडर कितना? अब प्लस कितना? बटे फाइव फाइव, तो दस बटा भाई भागा लगेगा, तो रिमाइंडर कितना? कोई दिक्कत है किसी को? बाकी पीछे आप रिवीजन किए होंगे अच्छे से, नोट्स बना रखे होंगे, तो लग रहा होगा कि इसमें कोई जान नहीं है। जो लड़का छोड़ करके कर रहा होगा, जो लड़का पीछे मेहनत नहीं किया होगा, उसको ऊपर ऊपर भी जा रहा होगा, उसमें भी कोई दुमत की बात नहीं है। जल्दी बताइए, एक ज्यादा की कम? रिमाइंडर कितना? माइनस कितना? बट्टे फाइव फाइव माइनस बट्टे फाइव फाइव, क्या रिमाइंडर माइनस में आएगा? एक इसमें घटाते हैं ना, बताइए पांच पांच जीरो हमारा शेष होगा। क्या कोई दिक्कत?
चलिए एक और देखिए, भागा दीजिएगा, जल्दी बोलिए। एक कम जाएगा ना तो माइन एक कमेगा तो जबरदस्ती लगाइए, माइनस वन पर पावर एक सौ अड़तीस, अब प्लस कितना बट्टे फाइव सिक्स। अच्छा माइनस पर पावर सम की भी सम, तो हो जाएगा वन प्लस बट्टे फाइव सिक्स, तो दस बटे पाँच सौ साठ, रिमाइंडर कितना दस। अंश छोटा है तो अपने आप में रिमाइंडर माइनस में रहता तब कुछ क्या कोई दिक्कत है? चलिए एक और देख लीजिए आज, जल्दी बोलिए इसको। एक कम है कि ज्यादा? एक कम है, लेकिन पावर सम की भी सम, तो सम तो वन माइनस बटे फाइव सिक्स माइनस एट बटे फाइव सिक्स, घटा दें इसको, कितना आएगा जल्दी बोलिए? पाँच सौ बावन इज माई आंसर. कोई दिक्कत इतना में? जल्दी बोलिए, कोई दिक्कत इतना में? हाँ सही है यहाँ तक। बाकी आज जो सीखा उस पर सवाल नहीं है, दो थ्योरी आगे बढ़ा करके दिए आपको, दिए है ना।